देखें यहां तो ऐसा कुछ फाइनल है इदा देखें सेल्फी पॉइंट इस समय बादित हुआ है मालब फोटो वगेरा की जाने में दिक्कत आती है और देख सेते इतनी नीचे मालब गड़ा करके तब फॉंडेशन वगेरा त्यार किया जा रहा है ऐसे यहां तक वॉल पूछा बताया बहिया ने और यह वाला चीज मुझे पता चला यह जैस्वी राम दोस्तों कैसे आप सब स्वागत फिर से मैं इस नहीं वीडियो में तो अभी हम मौगे पे खड़े हुए राम की पैड़ी के अंदर एंट्री होती है यह पीछे रता मंगेसर चौराय से और यहां पे कुछ डिवलम्मेंट के कार किये जा रहा है चीजों को अपडेट किया जा रहा है मलब बिल्कुल नया ही बनाया जा रहा है अपडेट नहीं किया जा रहा है जैसा कि उस साइड की और चीज़े बनी है वैसा ही इस साइड की और बनाया जा रहा है तो इसी के बारे यह है पंप के द्वारा पानी खींचा जाता है अभी हम चलेंगे आगे आपको दिखाएंगे तो यहां पे जो है सादालू बड़े ही आसानी से नहा लेते हैं असनान कर लेते हैं सर्यू असनान जो की मलब कोई भी रिस्क नहीं रहता है घुटने तक पानी होता है और जिससे दूबने का चांस बिल्कुली जीरो हो जाता है और वहां पे आप दूर देख सकते हैं वो बोर्ड लगा हुआ है राम पत्मार से होते हैं अध्या राम मंदीर हर्मान गड़ी यहां सब और इधर यह देख सकते हैं बेड़ा लगी यहां से धरम पत्मार जिसका की देखें सीड़ियां बनाएगी है जैसा आपको उस साइड के देखें नजर आ रहा है न वह सारी चीज़े वह से बनाए जा रहा है चली चलते हैं दिखाते हैं आपको अब चीज़ें जो है वहां से सुरू हुई है चाहों में बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है हावा चली ठंडी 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 और ठीक बगल में रोड है यह देखें इस चीज़ों को नए इसको बनाया गया है इसके बारे हमने बहुत ही पहले बताया था और देखें यहां सब पत्थर लग रहे हैं वह नीचे के चले यहां सब पत्थर लग रहे हैं देखें बगल में रोड है यहां पर चीज़े बिल्कुल ऐसे ही बनेगी अब यहां को दिखाते हैं किस टाइप का यह बनेगा आगे वहां पर शट्रिंग की गई है देखें पुराने पुराने आपको यहां से राम की पेड़ी पे वह दीख रहे होंगे जो धरोवर हो गए रहा सब हुआ करते थे आज से करीब पांसो साथ पहले मान सकते हैं देखें कई सारे पत्थर आके पिंक स्टोन रखे हुए जो कि पूरी सीडियों पर लगेंगे जिससे की यह काफी ज़दर निकरेंगे और देखें सोलर पैनल आप देख सकते हैं आप पर कई सारी लाइट लगेंगे देखें यह यह लाइन से जाये इनको लाइट रहे या न रहे बट यह जलेंगे कई सारी चीजों की अभी यहां पर ज़रूरत है जैसे डस्ट बीन वगएरा और इदर सब देखें साफ सफाई की भी ज़रूरत है बट अभी चलाओ है क्योंकि काम हो रहे हैं काम हो जाने के बाद देखें कुछ ऐसा यह बनेगा एडर के साइड यह बनेगा ताकि आदमी बीच में जा सके वहां पर देखें यह दोनों पॉइंट ऐसा बना वहा है गिरे हुरे ना यार काफी मच्बूट सट्रिक की गई है ठीके ऐसा यह मोल्डिंग निकलेगी ताकि नीचे से आए चले एक जगहां वह तो बन भी चुका है कि देखें यहां पर यह कंप्लीट हो चुका है मलब सेट्रिंग निकल चुकी है फाइनल कंक्रीट के मसाले से धराई कर दी गई है देखें ऐसा कुछ है देखें यहां कि ऐसा कुछ फाइनल है इदा देखें इसको देखें अगर इनको दोड़ा सा भी चेड़ा क्याना कजब खदर ना कूँ बनाएगा आगे देखें वहां पर वर्क हो रहा है चलते हैं दिखाते हैं आपको पुरा राम राम की यहां पर धुन सुनाई देती है सब लोग जैश्री राम जैश्री राम के नारे लगाते रहते हैं यहां पर देखें यह रोट से अगर आप उतरेंगे तो पहला वहां से सेड़ी परता है राम के पैड़ी के नीचे उतरने के लिए यहां से आप नजारा दिखें राम की पैड़ी का आई यह उपर थोड़ा सा आज आते हैं तब यहां से आपको दिखाते हैं आप देखें सीन आप देखें अब देखें उदर के साइड बनना बाकी उदर सब देखें जाल हो गेरा बांदा गया है आई यह उतरते हैं नीचे यहां से आई यह छोटी वाली सिगडी से उतरते हैं कई सारे देख सकते हैं पिंक स्टोन आके रखे हुए हैं और यहां पे मुझे लग रहा है कई सारी चीज़े डिजाइन हो गए आभी बनेंगी क्योंकि डिजाइन हो ले पत्थर भी आए वे वह बीच में जैसा कि हर जगा इस समय बन रहा है यह पहली सिड़ी है उदर से उतरेंगे तो अब राम की पैड़ी के साइड आ जाए और एक चीज़ आपको दिख रहा होगा यह हाई टेंशन का पोल पहले इदा से हाई टेंशन वायर जाता था जो कि यह हट चुका है काफी पहले ही अभी भी एक देख सकते हैं वापे जाल आपको दिख रहा होगा सरीय का ऐसे लाइन से पुरा देख कंक्रीट का मसाला भी डाला गया है वहां तक पुरा कंप्लीट ऐसे बनेगा देखिए कुछ लोगों के लिए इंपोर्टेंट सुचना यहां पर बोर्ट पर लिखा हुआ है एक बार राम की पैड़ी का खूब सूरत दरिश्च आप देख सकते हैं आए चलते हैं आगे वर्कर्स अगरा भी देख सकते हैं लोग बैठे में साफ सफाई करने के लिए और राम की पैड़ी वाकाई में इस साफ सुथरा दिख रहा है बड़ सबसे बड़ी जिम्मेदारी है खुद की और यहां सब देख सकते हैं पेड़ों पर कैसे लाइटे लगाई गई है चलिए आगे चलते हैं सेलफी पॉइंट के बाद भी कुछ वर्क हो रहे हैं उसको दिखाते हैं अपको देखे इस वाले पॉइंट पर यहां पर सेलफी पॉइंट लगा है जो कि यहां पर भी वर्क हो रहा है अब देखे सीडी हो सकता है यहां तक आके इस पॉइंट तक बने की या और आगे तक थोड़ा सकरें यह दूसरा है अगर आप रोट से आएंगे देखे वहां पर बोर्ड पर कुछ इंडिकेट किया गया यहां से आपको दिख रहा होगा गोंडा बहराइज बल्रामपूर माला पुराने वाले सरीव पुल से देखे इस पॉइंट पर कई सारी चीज़े बन देखे यहां पर लोए की सरीया वहां पर अप्षी दिखाते हैं आपको आए उपर चलते हैं कि यह देखे इसा कुछ है अभी मौके पर इदर के साइट देख सकते हैं अब क्या चीज़ बनेगा यार कि इन लोग से पूछते हैं कि पता है कि नहीं है फिर बताते आपको तो हमने पूछा तो भया लोगों ने बताया कि यहां पर फोटो बनेगा राम जी का लचमर जी का बट फाइनल कौन से डिजाइंग बनेगी यह नहीं पता है इन लोगों को अब उसके लिए आपको हुआ हुआ है तो ऐसा कुछ इस सेलफी पॉइंट के पास ऐसा कुछ वर्क हो रहा है इस हुरे राम की पैड़ी पर यहां पर है यह इस अचाल है मुत्राल है देखें कुछ वहां पर सरी आओ गरा बनाया जाए उस वाले पॉइंट पर पीछे वाले उसमें लगाया जाएगा आईए चलते हैं इदर से आपको घाट के तरफ दिखाते हैं क्या आप बेठें घाट के साइड देखें यही वाला है जो रस्ता उपर से रोड से उतरता है देखें में सर्यून दिखें आए चलते हैं आगे देखें यहां पर यह वाल बन रही है कैसे मलब इतने नीचे मैंने दिखाया था पिछले अपडेट में काफी मजबूती से और देखें इतनी नीचे मलब गड़ा करके तब फांडेशन त्यार किया जा रहा है ऐसे यहां तक वाल लाई गई है इधर के साइड देखें काफी जादे समय सर्यू नदी का जलस्तर काम हो चुका है पहले जोता दोस्तों यह जाली की मलब लगी होती है जैसे यहां पे यह लगा हुआ है पड़ आप इसको अपडेट करके वाल बनाया जा रहा है वाल काफी अच्छी बनाए जाएगी देखें इस तरीके से दाए और आप यहां सब जो है काफी एडवांस टाइप की वाल बनेंगी यह वाला जो पॉइंट है यहां पर यह काफी अच्छा बना गया था इस बी आइपियों के लिए कोई आए तो वहां पर आके और काफी अच्छा पोटो अगरा ले सके इस सर्यू नदी का और इस सर्यू पुल का और देखे सर्यू आरती दोस्तों यहां पर होती है इस वाले पॉइंट में बना हुआ है देखे बीच बीच पे छोड़ा गया है और उपर सर्या निकली हुए है जो कि एक अलग डिजाइन देने के लिए मलब कई सारे डिजाइन बनेंगे यहां पर अलग अलग प देखे वो जो है बड़ी सी स्क्रीन सर्यू नदी में वहां पर तैरती रहती है जिस पर सैंचुरी लिखा हुआ है उस पर चलता रहता है दार्मिक चीज़े रमयार से एडिकेट चीज़े अड़िटिजमेंट भी चलता रहता है में तो वही एड़िट इसमेंट लिखाना देगे वहां पत्रों पे कैसे पुरी की पुरी राम की पैड़ी दर्स आई गयी है एक विट आपको दिखाते हैं दोड़ा साइड में होके देगे एक यहां बना हुआ है एक उधर बना हुआ है दो चली चलते हैं वहां तक चलेंगे लश्मण घाट तक और यहां भी आप देख सकते हैं चीजों को किस सरीके से बनाया जा रहा है देखे तो काफी अच्छे चीजे बनाए जा रहे हैं जो कि मुझे लग रहा है पांचे मैने याइस साल के आन तदा काफी चीजे जो है बदली बदली नजर आएंगी देखे अभी हम आपको पंप भी दिखाएंगे जिससे सर्यू नदी में जो है पानी जाता है आईए इदर से तोड़ा सापको दिखाते हैं देखे कितना अच्छे ये देखने में लग रहा है अभी दिखाते हैं आपको देखे वहाँ पर पंप अभी पानी भी आपको दिखाते हैं कैसे आता है देखे तो ऐसा कुछ वह पंप के दौरा में सर्यू नदी से पानी आता है ये आप दिखाते हैं कहां से पानी खींचा जाता है देखे एक दूसरा यहां पर बन रहा है इस पॉइंट पर अब यहां पर भी ऐसे ही रहेगा ऐसे गोल सा देखे वहां पर पानी आ रहा है तो ऐसा कुछ पानी यहां से आता है फिर जाके इदर के साइड जाता है आई ये सामने लश्मर घाट है वहाँ पर चलते हैं वहाँ पर दिखाते हैं आपको देखिए फ्लोटिंग बॉक्स इदम ऐसे लाइन से गोल-गोल सा वहां तक लास्ट तक गया हुआ है और पानी का ढ़लान जो है इसी के साइड है दोस्तों बार हाती तो पूरा उपर उपर तक पानी आ जाता है कि इस पर डिजाइन भी कितना अच्छा बनाए गया पंप हाउस पर स्री लश्मण भावन देखे या त्रियों को ठहरने के लिए यहां पर उत्तम बेवस्ता है आप देख लीजिए अगर आते हैं तो यहां सब आप के संपर कर सकते हैं रुक सकते हैं अगर आप आएंगे गुप्तार घाट से पीछे पीछे तो इधर से आप चले आएंगे सीधर इधर टैल सकते इसके वीडियों ने दिया हुआ है यहां पर यह लश्मा घाट के पास कुछ ऐसा यह बनावा बहुत ही बहतरी और इधर सबका अभी वर्क आप देख सकते हैं देख सकते हैं यहां से यह लाइन से बिल्कुल घाटों के किनारी किनारे ऐसे डिजाइन और ऐसे आकार बनाए जा रहे हैं जो कि बहुत ही जल्दी हम सब को देखने को मिलेगा देखे एक अपडेट और आपको दिखा देते हैं लच्मड किला जो है उस पे भी कुछ निर्मार किये जा रहे हो सकता है सीड़ी जैसा बनाया जाए लोग बैठ सकें पहले वैसा नहीं था कि देखें वहां पर देख सकते हैं सरी का जाल भेसा रहा है तो मुझे लग रहा है कि वह सीड़ी जैसा ही बनेगा ताके लोग उस पर बैठ सकें लच्मण किला लोगी काफी उचाई पर इसका भी रिप्लप्मेंट का कार चला है पिछली वीडियो में हमने दिखाया था आपको जो दोस्तों हमने एक चीज पूझा यहां पर यह जो बहिया लोग वर कर रहा है जैसा कि यहां पर यह सीड़ी तो बनेगा ही हमने पूछा मुझे पता चला मंदीर जैसा बने गा इसा रहेगा तो मुझे लगा आपको इसके बारे में बताना चाहिए जिसने भी गाटों को बहुत ही सब अच्छे साफ हो जाएंगे और यह भी आपको बहुत आपको बने बाहरां जिसने पानी जो चाहिए बट बैराज मुझे लगा कि थोड़ा सा आगे सिफ्ट किया जाएगा क्योंकि घाट और जो है काफी दूर तक मलब रहेगा और एक सीज़ आपको और दिखाते हैं जैसे यह स्टीड लाइट आप देख सकते हैं यहां से स्टार्ट है यह वाली ऐसी पूरे उद्धा में लगी होगी दसो हजार लगी होगी चारो साइट पैनल लगा हुआ है और रात में जलती है काफी अच्छा मलब कई सारे यहां से लगाता लेते गुपतार घाट तक लगी हुए देखें यहां पर यह वर किया गया है पूरे सरीय का जाल यहां बांधा गया है कंक्रीट का मस देख सकते हैं अभी मौके पे यह सब दिखें जो पत्थर लगे थे उसको उखार दिया गया है नया पत्थर लगा जाए नया मतलब भी सारे घाट सब देख सकते हैं यह काफी खुब सूरत बन के निकलेगा जिस दिन यह पूरे के पूरे काफी अच्छे से वर्क लक्षमर किला ऐसा का जाता है कि लश्मर जी सेना पती थे मतलब तो उनको सर्यू नदी के किनारे ही उनका किला बनाया गया था ताकि वह इधर से सत्रू को आने पर निगरानी रख सकें कौन कैसे आ रहा है इसी वज़ा से लच्छमर किला यहां पर था तो आज की वीडियो में दूस्तों बस नहीं तक फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ किसी और ने अपडेट के साथ तब तक के लिए जैशी राम ध्यान रखी का अपना